Thank you so much for watching AMTVPro. My name is Tilak. तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने iPhone या iPad के साथ अपने KEYBOARD और MOUSE को कैसे कनेक्ट करें। तो आप जैसे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर कोई महंगा एप्पल का KEYBOARD नहीं है, ना ही एप्पल का MOUSE है, ये एचपी के KEYBOARD है। एक ऑर्डिनरी KEYBOARD इसे कह सकते हैं, ऑर्डिनरी MOUSE इसे कह सकते हैं। लोकल मार्केट से मैंने आज से एक दो साल पहले इसे ख़रीदा था अराउंड छः से सात सौ रुपये का। तो आप इसको अपने iPad या iPhone के साथ बहुत ही इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। तो आप कुछ ऐसा काम करते हैं जिसके अंदर आपको बहुत सारी टाइपिंग करनी पड़ती है या कुछ एडिटिंग से रिलेटेड आप काम करते हैं, तो ये प्रोसेस आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। तो कंप्लीट Mac-book वाला फील आपको मिलेगा इस प्रोसेस के थ्रू। तो, तो कंप्लीट प्रोसेस के लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो आगे हम अपने सेटअप पर, जहां पर मुझे कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी अपने iPad के साथ अपने KEYBOARD और MOUSE को कनेक्ट करने के लिए। तो सबसे पहले जो मुझे रिक्वायरमेंट होगी वो OTG adapter की होगी। तो मेरे पास ये OTG adapter है जो लाइटनिंग टू USB कनेक्टर है। इसका मैंने unboxing का वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल रखा है, तो अगर आपने नहीं देखा तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से जाकर ईजिली उसे देख सकते हैं। तो ये मैंने लोकल मार्केट से अराउंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ख़रीदा था। और इसके साथ मुझे चाहिए एक USB hub। ये नॉर्मल USB hub है, मैंने क्वांटम का ये ले रखा है और इसकी unboxing का वीडियो भी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, वो भी मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आई बटन के लिंक में डाल दूंगा, तो आप वो उसको भी आप चेक कर सकते हैं। लोकल मार्केट से ये सौ से डेढ़ सौ रुपये की रेंज में ईजीली अवेलेबल है। तो इन दोनों डिवाइस की आपको रहेगी ज़रूरत इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए। तो सिंपली मैं आपको बताता हूँ कैसे इसे कनेक्ट करना है और कैसे आपका KEYBOARD और MOUSE इसमें काम करने लगेगा ईजीली। तो सबसे पहले आपको अपने जो OTG adapter है इसके अंदर आपको जो है आपका USB hub इससे कनेक्ट कर देना है। जैसे कि ये आप देख सकते हैं मैंने USB hub को अपने OTG के साथ कनेक्ट कर दिया। और फिर उसके बाद अपने iPad पे आप इसे लग, इसको लगाना ईजिली। तो आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे लाइट जलने लगी है, इसका मतलब इसमें पावर ऑन हो चुका है। अब आपके जो MOUSE का जो USB है, ये जो आपके MOUSE का USB है और अपने KEYBOARD का USB है, अपने USB hub पे लगाएंगे आप। ये देखिए मैंने इसे कनेक्ट कर दिया। जैसे मैं आप इसे कनेक्ट करूँगा तो आप देख सकते हैं अब जो मैं MOUSE यूज़ कर रहा हूँ इसको मैं सिखा देता हूँ यहाँ देख के। ये देखिए सर आपका कर्सर यहाँ पर आ चुका है। किसी भी ऐप आप इधर उधर करना चाहें वो आप इजीली कर सकते हैं।
तो ये बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है और ये जो डिवाइस है ये प्लग एंड प्ले है। तो जैसे ही आप इसे कनेक्ट करेंगे आपको कोई भी एडिशनल सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट नहीं है। सिंपल आपको इसको कनेक्ट करना है, यूएसबी के साथ इसे कनेक्ट करना है और अपने KYBOARD और माउस, अगर आपके पास वायरलेस KYBOARD है और वायरलेस माउस है तो भी आप इसे इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। सिंपल आपका जो जो ब्लूटूथ वाला जो डिवाइस है वो आपने OTG पे लगाना है। और अगर आपके पास KYBOARD और माउस का एक ही डिवाइस, मतलब एक ही ब्लूटूथ डोंगल के साथ कनेक्टेड है, तो सिंपल आपको इस USB hub की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। सीधा अपने OTG केबल में डायरेक्ट आप जो है अपने KYBOARD और माउस के डोंगल को आप लगा सकते हैं और सीधा यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ काम कर रहा है। और मैं आपको KYBOARD का भी आ, काम कर रहा है ये भी आपको दिखा देता हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ पे मोज़िला खोल लेता हूँ। अब यहाँ पे मुझे कोई भी वेबसाइट लिखनी है, जैसे मैं यूट्यूब ही खोलना चाह रहा हूँ, तो youtube.com, ये देखिए, तो बहुत ही इजीली फंक्शन कर रहा है। जैसे आप देख सकते हैं स्मूथ परफॉर्म कर रहा है, बिल्कुल आई Mac-book वाला फील ये दे रहा है। इसे अगर आपको बाहर आना है सिंपल इसको हटा सकते हैं यहाँ से, कोई भी ऐप पर आप जा सकते हैं और इसे ईजीली यूज़ कर सकते हैं। सिंपल सा प्रोसेस करके अपने iPhone या iPad के साथ आप KYBOARD और माउस को इजीली कनेक्ट कर सकते हैं और एक्सेस कर सकते हैं। तो आपके जो काम है वो काफ़ी इजी हो जाएंगे इसके थ्रू। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह के वैल्यूएबल कंटेंट लेके मैं दोबारा फिर इस चैनल पर लौटूंगा। तब तक आप चैनल पर बने रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में। बाय।